तो my dear students, देखिए हम जब अपने आसपास देखते हैं तो एक ऐसा रिवाज या रीत चलने लगी है कि कोई व्यक्ति या कोई छात्र हो, जब एक बार प्रयास करता है और उसे सफलता नहीं मिलती तो बहुत ही हताश और निराश हो जाता है, बहुत ही हताश और निराश हो जाता है। लेकिन एक्चुअली में होता क्या है कि सफलता एक बार प्रयास करने से किसी को मिल जाती है और किसी को प्रयास करने से नहीं मिलती, वो विफल हो जाता है। तो होता क्या है बेटा कि इंसान जो भी है वो कर्मों में तो अपनी मनमानी कर सकता है, लेकिन फल में अपनी मनमानी नहीं कर सकता। फल तो जैसा उसको मिलेगा वैसा उसको स्वीकार करना पड़ेगा। लेकिन एक बात यह है कि हमेशा व्यक्ति को जो माइंड सेट है वो अपना अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटीज़ से भरा हुआ रखना चाहिए, क्योंकि कोई भी फल मिलता है तो वो हमें गलत नहीं होता, वो हमारे कर्मों का परिणाम होता है। जो हमने कर्म किए हैं उसी का हमको फल मिलता है। तो होता क्या है एक्चुअली बेटा कि जो भी हमको भगवान देता है वो कर्मों का बेस्ट रिजल्ट देता है, अच्छे से अच्छा देता है, ना कि बुरा। लेकिन होता क्या है, जब उनको लगता है कि हाँ हम आज विफल हुए, या उनका कोई भी जैसे जिस रास्ते पे चल रहे होते हैं तो रास्ता उनको लगता है कि हाँ ये अब आगे बंद हो चुका है। लेकिन हकीकत ये होती है कि जब भगवान हमारा एक रास्ता बंद करता है तो सौ रास्ते खोल देता है। तो अब बात ये आती है कि लोग वो बंद वाला रास्ता बार बार देखते हैं, लेकिन जो रास्ते सौ खोल देता है उन रास्तों पर अपना नज़रिया नहीं बदलते। तो हमेशा मैं एक बार ये कहना चाहूँगा कि अगर एक प्रयास से सफलता नहीं मिलती, अगर एडिसन के देखिए आप एग्जाम्पल कई हैं आपके इतिहास में, एडिसन को देखिए, एडिसन ने एक बल्ब बनाने के लिए सौ से ज़्यादा प्रयास किए होंगे, ठीक, कई प्रयास किए उन्होंने, तब जाकर के उन्हें सफलता मिली, तब एक बल्ब मिला, आज आपको जो रोशनी मिलती है इससे। तो इसलिए मैं आपसे एक ही बात कहना चाहता हूँ, और बहुत ही बात सुंदर एक लाइन लिखी है किसी ने कि तू खुद की खोज में निकल, तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। चरित्र अगर पवित्र है, चरित्र अगर पवित्र है तो क्यों है दशा तेरी, पापियों को हक नहीं कि लें परीक्षा तेरी, पापियों को हक नहीं कि लें परीक्षा तेरी। चुनर उड़ा के ध्वज बना, चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा, चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा, अगर तेरी चुनर गिरी तो एक भूकंप आएगा, अगर तेरी चुनर गिरी तो एक भूकंप आएगा। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि आप चलिए और आगे बढ़िए, वक्त बदलने वाला है, और कभी भी हताश और निराश होकर के ना बैठें। तो आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग।